हाय दोस्तों, आपका Sanjiv Keshari फिर एक बार आपके साथ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करने जा रहा है। ये जो जानकारी आज मैं शेयर करने जा रहा हूं, ये हम सबों की मां से जुड़ी है। ये हमारी जननी, हमारी मां से जुड़ी है। मां क्या होती है? मां एक ऐसा रिश्ता है जो इस धरती पे जीने वाले हर व्यक्ति की पूरी दुनिया होती है। मां शब्द के उच्चारण मात्र से ही हमारे मन को असीम शांति मिलती है एवं हमारे दिल को सुकून मिलता है। मां के स्मरण मात्र से ही हमारी बड़ी से बड़ी चिंताएं धूमिल सी होती नजर आती है और हमारे अंदर आत्मविश्वास का संचार होने लगता है। मां के एहसास मात्र से ही हारे हुए इंसान या नाकामयाब इंसान के अंदर भी एक नई जीवन को जीने की अभिलाषा जगने लगती है या अभिलाषा जग जाती है। जब जब मन विचलित हो याद आती है मां, जब जब मन मायूस हो याद आती है मां। इस धरती पे हर प्राणी को जन्म देने वाली होती मां, हर परिस्थिति में जो क्षमा कर दे वही होती है मां। मां से सारा विश्व है, मां से सारा विश्व है, मां में ही सारा संसार है। मां से सारा विश्व है, मां में ही सारा संसार है। हर कण में मां है, हर मन में मां है, हर मानव में मां है। हर मानव में मां कैसे है? क्योंकि अगर हर व्यक्ति के अंदर, हर मानव के अंदर दया है, करुणा है, ममता है, तो वो उसके अंदर मां है। यानी हर कण में मां है, हर मानव में मां है, मानवता में मां है। जब हम मानवता कहते हैं तो मां से शुरुआत होती है, मानवता। यानी यदि हमारे और आपके दिलों में दूसरों के लिए दर्द है, दया है, करुणा है, ममता है, तो हमारे अंदर मानवता है। और यदि हमारे अंदर मानवता है तो हमारे अंदर उस मानवता में मां बसी है। मानवता में मां बसी है, यानी हर कण में मां है, हर मन में मां है, हर मानव में मां है, मानवता में मां है। और इससे भी बड़ी बात, इस ब्रह्मांड में मां है। इस ब्रह्मांड में मां है, क्योंकि जब हम ब्रह्मांड कहते हैं तो उसमें मां का उच्चारण होता है, यानी हर कण में मां है। ब्रह्मांड का मतलब तारों में मां है, ग्रहों में मां है, धरती में मां है, पर्वत में मां है, नदी में मां है, समुद्र में मां है, यानी कण कण में मां है। हर कण में मां है, हर मन में मां है, हर मानव में मां है, मानवता में मां है, ब्रह्मांड में मां है। और इससे भी बड़ी बातें, ब्रह्मा, ब्रह्मा में मां है। जब हम ब्रह्मा का उच्चारण करते हैं तो उसमें भी मां का उच्चारण आता है, यानी ब्रह्मा जिसने सृष्टि की रचना की। हम सभी जानते हैं कि ब्रह्मा जो ईश्वर हैं, उन्होंने इस पूरी सृष्टि की रचना की है, यानी सृष्टि की रचना करने वाले में भी मां है। इसका मतलब है हर रचना में मां है, हर संरचना में मां है, हर निर्माण में मां है, हर आविष्कार में मां है, हर खोज में मां है, हर जगह मां है। और इससे भी बड़ी बात, आसमान में मां है। आसमान में मां है, क्योंकि जब हम आसमान कहते हैं तो मां का उच्चारण होता है। और कैसे? जिस प्रकार यह आसमान इतना विशाल है, उसी प्रकार हमारी मां का हृदय विशाल होता है। जिस प्रकार आसमान की कोई सीमा नहीं, वह अनंत है, उसी प्रकार हमारी मां की दया और हमारी मां की ममता अनंत होती है, उसकी कोई सीमा नहीं होती। दोस्तों, हर कण में मां है, हर मन में मां है, हर मानव में मां है, मानवता में मां है, ब्रह्मांड में मां है, ब्रह्मा में मां है, आसमान में मां है, और इससे भी बड़ी बात, सम्मान में मां है। सम्मान में भी मां है, क्योंकि जब हम किसी व्यक्ति का सम्मान करते हैं तो हम सिर्फ उस व्यक्ति का सम्मान नहीं करते, हम अपनी मां का सम्मान करते हैं, क्योंकि इस लायक, किसी व्यक्ति को समझने के लायक, उस व्यक्ति को सम्मान देने के लायक इतना काबिल हमें हमारी मां ने बनाया। ये शिष्टाचार, ये संस्कार, ये गुण हमने अपनी मां से सीखा है, इसीलिए सम्मान में भी मां है। और भूलिएगा मत, सम्मान के साथ-साथ अपमान में भी मां है। इसीलिए किसी भी व्यक्ति का अपमान न करें। यदि आप किसी व्यक्ति का अपमान करते हैं दोस्तों, तो आप उस व्यक्ति के अपमान के साथ-साथ अपनी मां का अपमान करते हैं, क्योंकि मां ने किसी का अपमान करना नहीं सिखाया है। इसीलिए जीवन में कभी भी किसी व्यक्ति का अपमान ना करें। तो हमने क्या देखा? हर कण में मां है, हर मन में मां है, हर मानव में मां है, मानवता में मां है, ब्रह्मांड में मां है, ब्रह्मा में मां है, आसमान में मां है, सम्मान में मां है, अपमान में मां है। अपमान किसी का नहीं करना है, क्योंकि उससे आपके मां का अपमान होता, हमारी मां का अपमान होता है। दोस्तों, मां के बिना इस धरती पे नहीं हमारा कोई अस्तित्व है और न ही हमारा कोई व्यक्तित्व है। मां से ही मिला हमें इस धरती पर अस्तित्व है, मां से ही बनता हमारा अपना व्यक्तित्व है, मां से ही मिलती हमें इस समाज में एक पहचान है, मां से ही हर बच्चा बनता एक बड़ा इंसान है। मां एक ऐसा रिश्ता है जिसकी तुलना दुनिया के किसी रिश्ते से नहीं की जा सकती है। मां की आंचल की छाया एवं उसकी ममता रूपी अनुभूति से गुजरते हुए हम सभी इस जीवन में सुख और दुख को झेलने की शक्ति प्राप्त करते हैं। मां ही किसी व्यक्ति की प्रथम गुरु एवं प्रथम शिक्षिका होती है।
माँ ही प्रथम गुरु एवं माँ ही प्रथम शिक्षिका है। माँ की उंगली पकड़कर ही हम सबने चलना सीखे। माँ ही प्रथम गुरु एवं माँ ही प्रथम शिक्षिका है। माँ की उंगली पकड़कर ही हम सबने चलना सीखा है। माँ ने ही हम सबों को सही और गलत का पाठ पढ़ाया है। माँ ने ही हम सबको जीवन में हंसकर जीना सिखाया है। माँ ने ही हम सबको जीवन में हंसकर जीना सिखाया है। दोस्तों, माँ से बड़ा योद्धा इस दुनिया में कोई नहीं। माँ से बड़ी योद्धा इस दुनिया में कोई नहीं है, क्योंकि एक माँ अपने बच्चों की खुशियों के लिए, एक माँ अपने बच्चों की परवरिश के लिए, एक माँ अपने बच्चों के भविष्य के लिए हर परिस्थिति से लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहती है। इसीलिए माँ से बढ़कर योद्धा कोई नहीं है इस दुनिया में। माँ से बड़ा शुभचिंतक कोई नहीं। माँ से बड़ा शुभचिंतक इस दुनिया में कोई नहीं, क्योंकि एक माँ अपने बच्चों के साथ-साथ अपने परिवार के पूरे सदस्यों के भलाई के लिए, खुशियों के लिए, सफलता के लिए हर हमेशा ईश्वर से कामना करती रहती हैं। इसीलिए माँ से बड़ा शुभचिंतक कोई नहीं है। दोस्तों, जो व्यक्ति अपनी माँ से नफरत करते हैं वह अंदर से पूरी तरह से खोखला होने के साथ-साथ बदनसीब, चरित्रहीन एवं शक्तिहीन होते हैं। यदि कोई व्यक्ति अपनी मां से नफरत करता है तो वह जानवर से भी बदतर है, क्योंकि यदि कोई व्यक्ति मां से नफरत करता है तो वह मानव से नफरत करता है, वह मानवता से नफरत करता है, वह ब्रह्मांड से नफरत करता है, वह ब्रह्मा से नफरत करता है, वह आसमान से नफरत करता है, वह सम्मान से नफरत करता है और अपमान के करीब जाता है। जो व्यक्ति अपनी मां से नफरत करता है वह अपमान का भागी होता है, वह अपमान का भागी होता है। इसलिए हमें अपनी मां का सम्मान करना है, क्योंकि मां में ही ईश्वर का वास होता। मां साक्षात ईश्वर है, इसलिए मां का सम्मान कीजिए, मां की सेवा कीजिए, क्योंकि मन की शांति नहीं मिलती यदि मां का साथ न हो, प्यार का एहसास नहीं मिलता यदि सर पे मां का हाथ न हो। मन की शांति नहीं मिलती यदि मां का साथ न हो, प्यार का एहसास नहीं मिलता यदि सर पे मां का हाथ न हो। जिस घर में माता का सम्मान नहीं वह घर तो दीन और रंक है। जिस घर में माता रोती है वह दुनिया का कलंक है, वह दुनिया का कलंक है। इसलिए दोस्तों, अपनी मां की सेवा करें, क्योंकि मातृ सेवा से बढ़कर कोई सेवा नहीं है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आने वाले वीडियोस में ऐसे और भी जानकारी को लेकर मैं आपके बीच आता रहूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।